शिवं शिवम्।
नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Shrimad Home Remedies पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं एवेंच्यरिन के बारे में। ये एवेंच्यरिन का लॉकेट है। तो मैं इसमें जो बताने जा रहा हूँ ये है कि आप इसे धारण कैसे करोगे, अभिमंत्रित कैसे करोगे, कौन इसे पहने कौन इसे नहीं पहने। SHIVAAGO डॉट कॉम की तो ये गारंटी रहती है कि यहाँ पे सारी चीज़ें ऑथेंटिक और जेन्युइन मिलती है, लैब सर्टिफाइड मिलती है, तो उसकी तरफ से तो आपको फिक्र करने की ज़रूरत ही नहीं है। और साथ में आप चाहेंगे तो आपको अभिमंत्रित भी मिलेगा, आपके नाम और आपके गोत्र से ही अभिमंत्रित किया जाता है। और अभी तक का जो ट्रैक रिकॉर्ड है, जिन लोगों ने SHIVAAGO डॉट कॉम से सामान लिया है उन सब का अच्छा हो रहा है। हालांकि बड़ी बात SHIVAAGO डॉट कॉम की नहीं है कि SHIVAAGO डॉट कॉम से ले रहे हैं, ये उनकी अपनी किस्मत है, उनका अपना आस्था है, उनकी आस्था का विषय है, उनको बेनिफिट हुआ। तो इसे कौन धारण करे और कौन नहीं धारण करे ये मैं आपको बता दूं। देखिए, कोई भी रत्न जब पहना जाता है तो एस्ट्रोलॉजर से ज़रूर संपर्क करना चाहिए कि भाई ये पहने या नहीं पहने। कभी-कभी क्या होता है, कुछ-कुछ रत्न होते हैं जो दूसरे के कॉम्बिनेशन के साथ नहीं पहन सकते हैं। जैसे मैंने ओपल पहना है, पन्ना पहना है, मैं पुखराज नहीं पहन सकता हूँ, मैं नीलम नहीं पहन सकता हूँ, ठीक है। नीलम तो शायद एक टाइम को पहन भी लूँ, पर पुखराज नहीं पहना जा सकता, रूबी नहीं पहना जा सकता है। तो ये एस्ट्रोलॉजर से बिल्कुल कंसल्ट करना चाहिए। पर ये उतना ज़्यादा हानिकारक नहीं होता है एवेंच्यरिन। लोग बिजनेस और मेंटल पीस के लिए पहनते हैं और जो बेनिफिट्स हैं ये मैं पहले के वीडियो में बता चुका हूँ आपको। तो देखिए, इसे पन्ना रत्न के उपरत्न के रूप में धारण किया जाता है। और जिन व्यक्ति की कुंडली में बुध शुभ भाव का स्वामी होकर निर्बल अवस्था में स्थित है, वह इस उपरत्न को धारण कर सकते हैं। अब तो भाई कौन नहीं धारण करे इस उपरत्न को? सूर्य, बृहस्पति, मंगल, राहु, केतु के रत्नों और उपरत्नों के साथ नहीं धारण करना चाहिए। विधि हम बता देते हैं आपको। एक तो ये विधि है कि आप सीधा सीधा आप मंगाओगे SHIVAAGO डॉट कॉम से, वहां पे आपको अभिमंत्रित मिलेगा। दूसरा यही है कि कोई भी रत्न धारण करने से पूर्व आप उसे प्राण प्रतिष्ठित करोगे। एवेंच्यरिन को तभी धारण करें जब उसे ऊर्जित अथवा एनर्जाइज किया गया हो। कैसे करेंगे आप, ये मैं आपको बता देता हूँ। पहनने से पहले रात के समय में आप इसे गंगाजल, गाय के दूध और शहद में डाल के रख दीजिए। सुबह इसे शुद्ध पानी से धोकर गंगाजल से शुद्ध करके आप अगरबत्ती दिखाएंगे, कपूर की आरती दिखाएंगे, अपने हाथ में पानी लेंगे एक रुपये का कॉइन लेंगे और संकल्प करेंगे भगवान गणेश का नाम लेकर कि मैं जिस मकसद से पहन रहा हूँ या पहन रही हूँ वो सफल हो। हम जिस मनोकामना को मन में धारण करके इसे पहन रहे हैं वो मेरी मनोकामना पूरी होनी चाहिए। उसके बाद पानी को आप जल नीचे ज़मीन पे डाल देंगे और जो एक रुपये का जो कॉइन है आप पंडित को दे दीजिए या फिर आप मंदिर में दान कर सकते हैं। उसके बाद आप मंत्र पढ़ेंगे, ओम बुन बुद्धाय नमः। गणपति जी का पहले नाम ले लीजिएगा एक सौ आठ दफ़ा, फिर एक सौ आठ दफ़ा ओम बुन बुद्धाय नमः जाप करके आप इसको धारण कीजिए। भगवान गणेश से स्पर्श करवा लीजिएगा। अंगूठी है तो अंगूठी बनाइए। जनरली लॉकेट ही पहना जाता है क्योंकि बड़े दस बारह कैरेट से ऊपर का लॉकेट ही पहनना चाहिए। तो लॉकेट आप पहनेंगे तो बिल्कुल आप लाल धागे में पहन लीजिएगा, ग्रीन धागे में भी आप पहन सकते हैं, पर काले में मत पहनिएगा। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है और SHIVAAGO डॉट कॉम पे विजिट ज़रूर मारिए, वहाँ पे आपको सारी चीज़ें बड़ी ही ऑथेंटिक और जेन्युइन मिलेगी। आज इस दुनिया में जब लोग नकली की भरमार है, लोग नकली की तरफ भाग रहे हैं, उन्हें पता ही नहीं चलता कि असली कौन है नकली कौन है, वहाँ पे आपका एकमात्र डेस्टिनेशन होगा वो SHIVAAGO डॉट कॉम होगा। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।